Hello Friends, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube channel sahosoft solutions पर और आप देख रहे हैं हमारा typescript का फुल tutorial सीरीज।
दोस्तों, जैसा कि सीरीज के पिछले वीडियो में हमने कंटिन्यू स्टेटमेंट के बारे में देखा कि किस तरीके से कंटिन्यू स्टेटमेंट यूज करते हैं, और अभी हम देखने वाले हैं Infinite Loop के बारे में कि Infinite Loop क्या होता है, इसका यूज है या है भी या नहीं है, इसको कैसे यूज करते हैं, किस तरीके से हमारा लूप इनफिनाइट हो जाता है, इसके बारे में हम देखने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो tutorial.
मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर अभी तक आपने मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो काइंडली आप इसे सब्सक्राइब कर लें और बेल की आइकन को क्लिक कर लें ताकि मेरे आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपके यूट्यूब ऐप और ईमेल में मिलती रहे।
देखिए, Infinite Loop उसको बोलते हैं जिसका एंड ना हो, ऐसा लूप जो हमेशा चलते रहे। तो ऐसे अब जाहिर सी बात है कि ऐसे लूप की तो जरूरत होगी नहीं, फिर भी आपको ये जानना इसलिए ज़रूरी है कि इस तरीके का सिंटेक्स कहीं हो जाए तो आप उसको आइडेंटिफाई कर लें, रेक्टिफाई कर पाएँ कि ये हमारा जो लूप है इन्फिनाइट चल रहा है, इसको कैसे ठीक करना है, किस सिचुएशन में हमारा लूप इन्फिनाइट हो जाता है कि उसको कैसे ठीक करेंगे। ठीक है, ये केसेज हमें समझना चाहिए एज ए डेवलपर, तब हम उसको जल्दी से जल्दी रेक्टिफाई करके उसको ठीक कर सकते हैं। अगर कहीं ज़रूरत है Infinite Loop चलाने का तो इसी तरीके से हम चला भी सकते हैं। देखिए, जिस लूप में हम कंडीशन लगाते हैं, अगर वो कंडीशन हमारा मीट नहीं करता है, वो कंडीशन हमेशा ट्रू ही रहे तो इन्फिनाइट चल जाएगा। तो हमें डायरेक्टली फोकस करना चाहिए कि जो कंडीशन हमने लगाया है वो कंडीशन ऐसा तो नहीं है ना कि वो कभी फॉल्स हो ही नहीं रहा है। ठीक है, अगर मान लीजिए वाइल में मैं डायरेक्टली केवल ट्रू ही डाल दूँ, ठीक है, तो केवल हमेशा ये ट्रू ही रहेगा, कभी फॉल्स होगा ही नहीं, तो ये लूप हमेशा चलते रहेगा। या फिर फॉर में केवल दो सेमीकोलन डालकर मैं चला दूँ, ना इसमें इंक्रीमेंट करने का कोई प्रोसीजर है, ना कंडीशन चेक करने का, डायरेक्टली इसके अंदर का स्टेटमेंट हमेशा चलता रहेगा। ठीक है, तो चलिए मैं एक बार वी एस कोड पर लेकर चलता हूँ आपको और वहाँ पर थोड़ा समझाता हूँ कि कैसे कोड लिखेंगे तो इन्फिनाइट हो जाएगा, उसको कैसे हम ठीक करेंगे। कभी-कभी हम ऐसा मिस्टेक कर देते हैं, कंडीशन को चेक करना या कंडीशन हम गलत डाल देते हैं तो हमारा लूप इन्फिनाइट चलने लगता है और पेज हैंग कर जाता है, तो उसको कैसे ठीक करेंगे। तो ये हमारा demo dot T S file है। यहाँ पर मान लीजिए हम यहाँ पर एक वाइल लूप लिखते हैं, वाइल, ठीक है, इसमें हमने ट्रू डाल दिया। आपको पता है कि वाइल लूप के अंदर हम यहाँ पर कंडीशन चेक करते हैं। ठीक है, जैसे मैं अभी थोड़ी देर में कंडीशन वाला भी दिखाऊंगा आपको। अगर मैं यहाँ पर कंडीशन चेक करते हैं, ठीक है, और यहाँ पर जो कंडीशन ट्रू होता है तब इसके अंदर के स्टेटमेंट को ये हम एग्जीक्यूट कराते हैं। कोई भी स्टेटमेंट मान लीजिए हम लिख दिया यहाँ पर कंसोल डॉट लॉग, ठीक है, और इसके अंदर हमने डाल दिया हेलो sahosoft solutions.
ठीक है, तो ये देखिए ये कंडीशन जो है हमेशा ट्रू ही रहेगा, तो आपके कंसोल में हेलो sahosoft solutions बार बार प्रिंट करता रहेगा, कभी एंड होगा ही नहीं, एंडलेस हो जाएगा। ये लूप हमेशा चलता रहेगा, क्योंकि जब भी ये, ये चेक करेगा तो इसका कंडीशन क्या होगा, ट्रू रहेगा। जिसे मिस्टेक कैसे होता है, देखिए मान लीजिए हम, हम यहाँ पर ले लिए नम, नम वन, इसको हमने नंबर ले लिया, ठीक है, और इसमें हमने डाल दिया टू या फिर मान लिया ट्वेंटी, ठीक है, और यहाँ पर हमने ले लिया वाइल, ठीक है, और यहाँ पर मैं चेक कर रहा हूँ कि नम जो है, नम वन लेस रहे, या फिर मैं यहाँ पर नम पर क्या करता हूँ कि जीरो डालता हूँ, जीरो से स्टार्ट करेंगे, ठीक है, और नम जो है यहाँ पर आपका ट्वेंटी से, ठीक है, यहाँ पर हम एरर इसलिए दे रहा है कि हम यहाँ पर वहर नहीं लिखे हैं, ठीक है, नम जो है हमारा ट्वेंटी से लेस देन रहे तब तक ये लूप चलाएं हम, ठीक है, कंसोल डॉट लॉग, ठीक है, और इसमें मान लीजिए हम नम को, नम वन को ही प्रिंट करा रहे हैं, ठीक है, कुछ भी प्रिंट करा सकते हैं, इसके अंदर बहुत सारे ब्लॉक लिख सकते हैं, बहुत सारे कोड लिख सकते हैं जो एग्जीक्यूट होगा। अब देखिए अब हमारा काम क्या है, यहाँ से चेक करेगा कि नम का वैल्यू जीरो है और यहाँ पर आएगा नम का वैल्यू जीरो, ट्वेंटी से छोटा इसको प्रिंट करेगा। अब हमें अगर इतना पर मैं एग्जीक्यूट कराऊंगा तो ये नम का वैल्यू हमेशा जीरो ही रहेगा और वो हमेशा ट्वेंटी से कम रहेगा, तो ये लूप, ये भी लूप आपका हमेशा चलता रहेगा। इसको रोकने के लिए हमें क्या करना होगा, हमें रेक्टिफाई करना है कि ये जो लूप है ये हम जो हमेशा चलता रहेगा, क्योंकि नम का वैल्यू हम इंक्रीज कर ही नहीं रहे हैं। तो उसके लिए हम यहाँ पर क्या करते हैं, नम वन प्लस प्लस कर देंगे। तो अब ये जब भी लूप चलेगा तो नम का वैल्यू एक इंक्रीज कर देगा, फिर चेक करेगा एक इंक्रीज कर देगा, फिर चेक करेगा इंक्रीज। ऐसा भी सिचुएशन आएगा जब ये नम का वैल्यू ट्वेंटी से क्रॉस कर जाएगा तो वहाँ से लूप बाहर निकल जाएगा। अगर हम गलती से ये मिस्टेक कर देते हैं, इसे रहने देते हैं, तो ये लूप हमारा इन्फिनाइट हो जाता है, चल जाता है। ये वाला कंडीशन आ जाएगा, हमेशा इसके अंदर ट्रू ही वैल्यू आएगा, ठीक है। या फिर यहाँ पर हम कोई गल, गलत इन्फॉर्मेशन देते हैं, ठीक है, यहाँ पर जीरो है, यहाँ पर इक्वल टू या कुछ इस तरीके से कंडीशन डाल देते हैं, जो कंडीशन हमेशा ट्रू ही वैल्यू रिटर्न करे, तो आपका इन्फिनाइट चलेगा लूप, आपका पेज हैंग कर जाएगा। तो ये सिचुएशन होता है, आप उस कंडीशन को चेक करेंगे जिस जो आपका कंडीशन मीट कर रहा है, हमेशा ट्रू दे रहा है या फिर उसको फॉल्स भी कर पा रहे हैं, ठीक है। तो ये होता है Infinite Loop का कंसेप्ट। तो यही चीज़ हमने यहाँ पर समझाने की कोशिश किया है। I think आपको समझ में आ गया होगा कि Infinite Loop का क्या कंसेप्ट होता है। फिर भी aapke mind me कोई कंफ्यूजन होता है हमारे कमेंट बॉक्स में जरूर शेयर कीजिए। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए thank you so much.
एक चीज़ और भी मैं आपको बताते चलूँ कि हम Live Project पर ट्रेनिंग देते हैं, online classes होते हैं हमारे, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, आप वहां से जाकर देख सकते हैं कि हमारे कौन-कौन से क्लासेज चलते हैं, आप वहां से इनरोल कर सकते हैं। क्योंकि जो भी चीज़ें कॉर्पोरेट लेवल की होता है बिल्कुल ही डिटेल्स में होता है, वो सारी चीज़ें हम अपने क्लास में और भी डिटेल्स से बताते हैं। तो आप हमारा online class भी ज्वाइन कर सकते हैं और जिसमें हम Live Project पर भी ट्रेनिंग देते हैं।